आज थाना सचेंडी पर एक शिकायत प्राप्त हुई जिसमें एक वक्ति के दुआरा आरोप लगाया कि कल दिनांग 22 फरवरी को जब शाम के समय वो वापिस अपने घर लोट रहा था तो थाना सचेंडी चेतरा अंतरकत दीपू चोहान ढावे के पास तीन पुलिस कर्मियों ने उसको रोका जिसमें दो पुलिस कर्मी साधे वस्तरों में थे और एक पुलिस कर्मी वर्दी में था और उसको डरा धंका कर जबरदस्ती उससे पांच लाग तीजार रुपे छीन किये गए इस सूचना पर सचेंडी थाने प्रवारी के द्वारा जब जाच की गई तो उसमें सत्यता पाई गई उन तीनों पुलिस कर्मियों की पहचान उपनिरिक्षक यतीश कुमार, हेड कॉंस्टरिबल अब्दुल राफे ये दोनों साधे वस्तरों में थे और वर्तम जो वादी हैं, पीडित हैं इस प्रक्रण के उनके द्वारा जो तहरीर दी जा रही है, उसके आधार पर सुसंगा धाराओं में अभियोग पंजिक्रित करके अगरिम विधिकारवाई की जा रही है, तीनों पुलिस कर्मियों को तत्काल प्रभाव से निलम्रित कर दिया ग